यहाँ पे से मेरा आपके, आपसे एक क्वेश्चन है कि आपने इन पिछले लेक्चर्स के अंदर जो छोटे-छोटे थे उसके अंदर क्या-क्या सीखा, आप उसको प्लीज़ कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रा एक दफ़ा एनलिस्ट कर दें और आपने बताना है अपने अल्फाज के अंदर कि फ़लाँ चीज़ ये होती है, मेरे दिमाग में ये वाली चीज़ बैठ गई है, आई नो कि परफेक्ट नंबर्स क्या आते हैं, आई नो ऑड नंबर्स क्या हैं, और क्या आपको ये सारे नंबर्स पहले से पता था? अगर पता थे तो कहाँ पे गुम हो गए थे भाई? ये आपके पता होने चाहिए आपको ये किस तरीके से चल रहे हैं। आपको नंबर थ्योरी का पता होना चाहिए, ये neg-, नॉन नेगेटिव नंबर्स को देखती है और नेचुरल या होल नंबर्स को देखती है, and then you should know कि ये किस तरीके से आपके काम आ सकती है। आई नो कि देयर आर मेनी क्वेश्चन जो इंशाल्लाह हम अगले लेक्चर्स में भी देखने वाले हैं। So let's write down in the chat box.